हाई अबरीबन आप सभी को नमस्कार आसा करते हैं कि आप लोग स्वस्त होंगे और अपने अपने पढ़ाई में ब्यस्त होंगे तो कुछ दिनों से ये सेट प्रैक्टिस नहीं हो पा रहा था चुकि थोड़ा सा बीजी हो गया था अपने ड्यूटी के कारण तो उधर टाइम नहीं मिल पा रहा था जिसके कारण सेट प्रैक्टिस नहीं आ पा रहा था तो आज से फिर से नए सीरे से चालू करते हैं और आज के बाद कंटिन्यू रहेगा और प्रतेक दिन एक अक सेट आप लोग को विस्तस्मार्ट अप्रोच के साथ सलूसन दिया जाएगा और जल्द ही आप लोगों के लिए जहरकंट सचिवाले के लिए हमारे स्टड़ी फोर गोल टीम के दौरा और हमारे दौरा एक बहुत ही अच्छा तौफा आप लोग के लिए लाया जा रहा है वो कुछी दिनों में आप लोग के सामने रिवील किया जाएगा तो आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि विडियो को जायदा से जायदा सेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुचाएं और कमेंट करें और आप लोग के लिए क्या और किया जाए उसके बारे में कमें में लिखें तो बिना समय को गवाए प्रस्ण की और चलते हैं पहला प्रस्ण है सभी संख्या 50, 70, 110 और 170 में कौन सी संख्या घटाने से यह संख्याएं अनुपातिक में हो जाएगी तो सबसे पहले आप लोग को जानकारी होना चाहिए कि अनुपात क्या होता है यह अनुपात है अनि परपोस्टनल में है इसका मतलब क्या है कि A by B equal to C by D अब यह प्रस्ण में दिया गया है कि क्या घटाया जाए तो सबसे 50 में कुछ घटाते हैं divided by 70 में कुछ घटाते हैं equal to 110 में कुछ घटाते हैं इस प्रकार का अप्रोच जब आये तो X को solve करने के लिए cross multiplication नहीं करना है इसका smart तरीका हमने बताया था पिछले कलास में कि सबसे पहले difference देखते हैं यहां difference कितना है 60 यहां पर difference कितना है 20 अब इस difference को equal करना है तो इसको 60 करने के लिए 3 से multiply करेंगे और जब 3 से multiply करेंगे तो numerator और denominator नहीं करेंगे चोकि already 60 है अब इसको solve करेंगे यह इधर आएगा तो 40 हो जाएगा equal to यह इधर जाएगा तो 2X आजाएगा X का value क्या आजाता है यहां से 20 तो X का value क्या हो जाएगा 20 B option सही जवाब तो आसा करते हैं कि आप लोग को यह प्रसंद समझ में आया होगा और जितने भी JSC के exam होते हैं बहुत सारे प्रसंद रिपीट करते हैं तो आपको practice जो state करवा रहे है जो previous year का इसको अच्छे से बना जाना है next प्रसंद है देखें सेम इसी प्रकार का प्रसंद है यहां पे क्या बोला गया है क्या जोड़ा जाए तो सेम उसी तरह करेंगे तो 24 14 प्लस X divided by 22 प्लस X equal to 32 प्लस X divided by 49 प्लस X यहां पे थोड़ा सा difficult होगा क्योंकि यहां का difference 17 है और यहां पे difference 8 है अधि यहां पे 8 से इसको 17 से multiply करते हैं तो यह थोड़ा सा calculation lengthy हो जाएगा तो यहां पे हम direct value put करके देख लेते हैं तो suppose दो options सही मानते है दो 14 दो कितना हो जाएगा 16 और 22 कितना हो जाएगा 24 एकवल टू 32 और 2 कितना हो जाएगा 34 और 49 प्लस X करेंगे यह 2 8 से जाएगा यह 3 8 से जाएगा यह 2 17 से जाएगा यह 3 17 से जाएगा I mean 2 बटा 3 equal to 2 बटा 3 satisfy कर गया इसका मतलब है कि option यह जो है सहवाव है हो सकता है आपको एक जामिनर थोड़ा सा अधि अस्मार्ट निकले तो यह option को 2 को चौथे नमर में दे सकता है तो इसक इस approach से जाते हैं difference वाला method से तो यह जाएदा समय कील करेगा चलिए next person में देखते हैं KPS school की साथवी कच्छा में लड़कों और लड़कीयों का अनुपाद 2 is to 3 है अधि लड़कीयों की संख्या अकीस है तो कच्छा के कुल छातरों की संख्या क्या होगी boys और girl boys और girl का अनुपाद क्या है 2 is to 3 अब यह 3 का value कितना दिया हुआ है तो कितना time है 7 time तो यह 2 का value कितना हो जाएगा 14 यह भी 7 time होगा तो total कितना हो गया 14 और 28 36 sorry 14 और 28 कितना हो जाएगा 35 यह option सभी जबाब next question है किसी वस्तू को 1200 रुपिया में बेचने पर प्राप्त लाव उसे 600 में बेचने में उठाये गए आनी का दुगना है suppose इस प्रस्न को पैसे करेंगे यहाँ पे उसका suppose cost price था अब यह इधर बेच रहा है तो फाइदा हो रहा है इधर बेच रहा है तो नुकसान हो रहा है 1200 मतलब 600 तो एक का भेलू क्या हो जाएगा 200 तो इस एक का भेलू क्या हो गया 200 अब प्रस्न में पूछा गया है क्राइमूल क्या है तो 600 रुपिया और 200 क्राइमूल cost price तक आने के लिए यह तूरी चलना पड़ेगा तो 600 और 200 कितना हो गया 800 option number C सही जवाब हो जाएगा आसा करते हैं आप लोग को समझ आ रहा हो और इतनी गर्मी में आप लोग के लिए क्लास लाया जा रहा है तो कोसिस करें कि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाएं और लाइक करें और सब्सक्राइब करें नेक्स्ट प्रसन देखते हैं हजार और सोलह हजार आठसो दो जिरो से दो जिरो कट जाएगा ये असी से कट जाएगा और ये आठ चौरासी से कट जाएगा ये बीस और ये अकीस पांच से इसको कर देते हैं इसको पांच से कर देते हैं ये कितना हो गया 100 और ये कितना हो गया 105 तो 100 से 105 हो गया इसका का इंक्रीज हो गया है 5 परतिसत का option गलत है इसलिए कितना answer हो जाएगा 5 परतिसत सही जवाब हो जाएगा next person है एक चुनाओं में केवल दो परतियासी थे सीता और गीता सीता और गीता थी सीता को कुल मतों का बारतास परतिसत और 720 मतों से चुनाओं जीत गया क्या क्या है सीता है और गीता को 62 परतिसत सॉरी गीता को बारतास परतिसत मिला है तो सीता को कितना मिला होगा 38 परतिसत चुकि total vote कितना है 100 परतिसत अब सीता को 62% और इसको 38% मिला है और ये 720 मतों से जीत गई है तो कितना परतिसाद भूट जैदा मिला है तो 38 और 4, 42, 24% और ये 24% का भेलू कितना है 720 तो एक परतिसाद का कितना हो गया 30 तो कुल मत तो कुल मत कितना होता है 100 परतिसाद तो 100 परतिसाद का कितना हेलो हाजाएगा 3,000 option number B सही जवाब हो जाएगा अगला प्रशन है एक परिच्छा में परिचार्थियों को उतिर्न होने के लिए 40% अंकों कियाग सकता है और रोटा रोटा को 800 अंके मिले और 200 अंकों से अनुतिर्ण होती है कोई सपोज XYZ कोई नाम होगी यहाँ पर रोटा थोड़ा सा अटपटाग नाम है लेकिन लेट कर लेजे कोई भी XYZ नाम होगा अब उसे सपोज यह है पासिंग मांक्स उसे 800 मांक्स मिला और 200 अंकों से अनुतिर्ण हो गई पासिंग मांस कितना परसेंटेज है 40% और 800 यह राप्त किया है और 200 अंकों से अनुतिर्ण हो गया मतलब 800 दस सो नंबर लाता तो यह पास कर जाता तो 40% passing marks है और value में, number में कितना है 1000 अब कुछ पर अंक पर आपत बताएं तो total marks कितना होता है 100 – 100 पर 30 का value क्या हो जाएगा 1-0 सो 1-0 कर जाएगा यह 25 से multiply इंगी तो 25 से करेंगे कितना हो जाएगा I mean option number c सहीं जबाब हो जाएगा थोड़ा सा fast करते हैं चुकि समय बहुत ही कम है आप लोगों के पास और सचवाले का जैसा कि आज एक नोटीस हमारे चमपाई सोरेंड के दोरा जारी किया गया है एक ट्वीटर में ट्वीट किया है कि जितनी भी recruitment process है उसे September माह तक complete किया जाए चुकि election भी है तो इसके लिए ज्यादा समय गवाते ह हुए नहीं एक सेट को जैदा कम से कम समय में ताकि आप स्पीड में देख सकें गारगी ने अपने पैसों में साड़े बारतर प्रतिसत बचत किये से सरासी में से 75% खर्च करने के बाद 17,500 बचा सबसे पहले साड़े 12% देखते ही आप लोग के दिमाग में क्लिक होना चाह यह 3 बटा 4 खर्च कर दिया बच गया उसके पास एक बटा 4 अब उसके पास टोटल 17,500 बच गया है यहां से काटेंगे 72 14 तीन बचेगा 7 35,000 एकस का भेलू क्या आ गया 32 इंटू 25,500 इसको सिंप्लिफाइ करना है उपर से 4 मल्टिप्लाइ करेंगे नीचे 4 से मल्टिप्लाइगे क्यों 4 से मल्टिप्लाइ किया चुकि 25 को 4 से करेंगे तो 100 हो जाएगा यह 4 से आसानी से कड़ जाएगा 8 इतना जाएगा उप्शन 25,100 और 8 पर 2,0 उप्शन नमबर C सही नेक्स प्रस्ण है एक व्याज 83 रूप से संजोजित हो और 1,20,000 पर 9 महिने के लिए 20 परतिसत जर्थ से चक्रविड़ी व्याज कितना होगा तो इस प्रस्ण को देखते हैं 9 महिने के लिए 20 परतिसत के हिसाब से 38 बोल रहा है तो 1,2,3 और 1,4 तो 20 परतिसत है तो 5 परसें तो 3 महिने का तो 5 5 परतिसत का 3 महिने का तो फर्मूला बताएं कि CIE 4 3A का ट्रीक है 3A.3R2 इन्टू आर्किव तो 5 परतिसत तो 25 परतिस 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 आएगा तो 25 लिखेंगे एक कैडि करेंगे 25 तिया 75 और 1,76 होगा 5 तिया 15 मतलब 15.625 परतिसत इसका क्या हो जाएगा compound interest अब इसे डारेट 120 से एक लाग 20 जारका है तो 12 से multiply कर देते हैं कितना हाता देखते हैं 5 दू न 10 के 0 बाकि 1 2 2 4 टेक 5 चोदू न 12 के 2 बाकि 1 7 दू चोदू न 5 बाकि 1 चोदू न चोदू न 5 बाकि 1 चोदू न 5 बाकि 1 चोदू जेरो पाँच एक आठ शोरी यहां पर हो जाएगा नो हो जाएगा नो आठ एक कितना है यह 189 15 टैरेट आप्शन मिलाएंगे पॉइंट लगाने के कोई जरूरत नहीं है डिट मिलाएंगे 189 15 आप्शन नमबर सी सही जवाब हो जाएगा नेक्स्ट प्रस्ण है यह प्रस्ण आप लोगों को हिंट कर दे रहा हूं और आपको इसका जो एंसर है वो कमेंट बॉक्स में बताना है बताया क्या है कि 6 आठ परतिसत की दर से 32 एक वरिष्ट नागरी टीना ने नीजी छेतर के बैंक में 6 में वर्स छे महिने तय यह वदी के लिए वार्षी काट परतिसत जमा की नागरी के कान आते यह प्रसंद क्या है करदवार्षी गुप से 6 महिने यहां पर खोड़ा सा मिस्प्रिंट एक वर्स की तय यह विदी होगा तो 8 परतिसत है तो एक वर्स के लिए 2 पार्ट में डिवाइड होगा तो 4 परतिसत और 4 परतिसत होगा अब उसे अतिरिक्त 0.5 परतिसत का लाव दिया जा रहा है तो अर्द वार्थी गुए तो परिवतर कितनी रासी मिलेगी तो सपोज 3 लाख 20,000 था इस पे कितना मिल रहा है 4 परतिसत और 0.5 परतिसत मतलब 4.5 परतिसत का मिलेगा उसे compound interest तो यह 4.5 परतिसत का कितना हो जाएगा 104.5 divided by 100 into 104.5 divided by 100 यह क्या हो जागा उसका amount तो आपको calculate करके बताना है comment box में कि इसका answer कितना आएगा next question है कमला एक बैंक में 2 वर्स की अवधी के लिए 5 लाख रुपे जमा करती है ब्याज की दद 8% है अर्दवार्सिक रुप से संजोजित होती है तो परिपकवता के समय कितना ब्याज मिलेगा यहाँ पर compound interest पुछा गया है तो 2 वर्स की अवधी के लिए है तो अर्दवार्सिक संजोजित किया जाता है तो 8% का अर्दवार्सिक कितना होगा 4% और 4% अब कितने साल के लिए 2 साल के लिए तो 2 साल में कितना आधा होगा 4 होगा 4 परतिसद 4 परतिसद 4 परतिसद 4 परतिसद और 4 परतिसद तो अधि इसको calculate करते हैं तो बहुत ही कैलकुलेटिव हो जाएगा इसके लिए हम लोग एक सिंपल सा ट्रिक यूज करेंगे कि 4 और 4 का जो कम CIE जो एकोवेलेंट होगा वो कितना होगा 8.16 और इस 4 और 4 का कितना होगा 8.16 परसेंट है अधि सिंपल इसको फिर से जोड़ देते हैं 8 और 8 का लेते हैं तो यह कितना आ जाएगा सोलर पॉइंट 32 पलस 8 8 को मल्टिप्लाइ करेंगे तो approximately 17 परसेंट ले सकते हैं चुकि एंसर इसे बहुत जो क्वेस्टन में जो एंसर दिया हुआ है वह एंसर में अच्छा खासा डिफरेंस 89,000 94,000 84,000 इसमें भी लगबग 500 का डिफरेंस है तो बहुत ज़्यादा डिफरे बहुत जड़ा का है शतर पच्छे पचासी सौ एवरेज होता है तो सोलर अधिक कम होगा चछ तो सट्र्लब परसेंट से ज्याधा है और स Aujourd परसेंट से थोड़ा सा कम है तो सोलर परसेंट कितना हो जाता है शोलव पचे आठ बरसेंट 8000 यूज करना है, इससे क्या होगा, कि आपका जो प्रस्ण है, वो थोड़ा सा आसान हो जाएगा, नेक्ट्स प्रस्ण है, गंगाराम ने एक बैंक में, गंगाराम ने एक बैंक में, एक लग पचास अजार रुपये, 0.75 गवर्स के लिए जमा किया, तो 0.75 गोर्स देखते ही आपको 3 बटा 4 किलिक हो जाना चाहिए बैंक द्वारा इस पर 12% ब्याज़दर 83 कृप से लगाया जाता है तीन तीन महिने का 1, 2, 3, 4 तो कितना आ जाएगा तीन, तीन, तीन और तीन यह आ जाएगा अब तीन बटा 4, तो 4 दिनकी है जिसमें से 3 में जमा किया है तो इसका CIE equivalent निकाल देना है तीन, तीन, तीन का तो इसका CIE equivalent कितना हो जाएगा 3 तीन, 9 तीन, 27 3 तीन, 9, तीन, 27 और 3 तीन, 9 9.2727 इसका अवधी की समाप्ति पर उसे कितनी राशी प्राप्त होगा इसको ऐसे नहीं इसका जो टोटल एमाउंट निकालना है तो एमाउंट कैसे निकालेंगी तो यह हो जाएगा इसे आप सॉल्ट करके इसका भी कमेंट जो है एंसर जो है कमेंट बॉक्स में आप लोग पिन कीजएगा जिसका सही होगा उसको पिन कर दिया जाएगा नेक्स प्रसन है यह बेल वाला कि एक बेल को 1.6 मिनट में दूसरा 2.7 मिनट में और तीसरा 1.2 मिनट के अंतराल पर बजना शुरू करती है तो फिर से तीन घंटियों के एक साथ बजाया जाता है तो उस समय तक बजने वाली पहली घंटी की आविरती की संख्या व्याद करें मतलब बोला गया है कि एक बार सभी बेल को बजाया जाता है और फिर से जब एक बार बेल बजेगा उस समय तक जो पहली वाली घंटी है कितना बार बज चुकी होगी सबसे पहले हम लोग निकालते हैं कि पहला बार जब इसको तीनों को एक साथ बजाया जाएगा फिर से पहली बार कब बजेगा तो उसके लिए LCM निकालना रहता है तो LCM 1.6 का 16 बटा 10 27 बटा 10 और 12 बटे 10 हो जाएगा तो LCM कैसे निकालते हैं उपर का LCM हो जाएगा 16, 27, 10 का LCM हो जाएगा कितना 27, 12 है तो ये 4 आएगा चुकि 3 इसमे है और 16 है तो 4 डिवाइड़ बाई HCF नीचे का आएगा 10 अब इतना समय में पहली बार बजेगा अब पहली बार इतना समय में बजेगा और वो जो घंटी है पहला वाला वो हर एक 1.6 मिनट में बज रहा है तो हरेक 1.6 मिनट में बज रहा है और इतना बार में पहली बार बजेगा तो तो तोटल बज़ा ज़ा है उसको देखने के लिए क्या करेंगे 1.6 से डिवाइड कर देंगे एक्चुली जगे यह यहाँ पे टोटल बार बज़ा है इतना बार में और हर एक बार में इतना बज़रा है तो अधी एक बार का डिवाइड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा तो टोटल कितना से डिवाइड कर देंगे 1.6 से तो 1.6 से डिवाइड कर देंगे तो ये पॉइंट से 0 हट जाएगा और 16 से 16 हट जाएगा तो कितना बज जाएगा 27 मतलब 27 बार बज चुगा होगा नेक्स प्रस्ट है राम लाल ने अपने उत्पाद की अंकित कीमत को लागत कीमत से 50% तक बढ़ा कर निधायत किया था बिकरी के समय उसे कितनी छूट देनी चाहिए जिससे कि उसे ना तो लाव हो ना ही आनी हो suppose mass price और cost price 50% increase किया है तो 2 से कितना हो जाएगा 3 और selling price ना तो लाव हो ना तो आनी मतलब selling price को भी 2 रखना पड़ेगा तो 3 का समान कितने भी बेच रहा है 2 में तो कितना छूट देना पड़ेगा एक बड़ा 3 मतलब 0.33% Next question है अधी एक टंकी को एक ही समय दो पाइपों से 6 गंट में भरा जाता है और एक पाइप यहां पर थोड़ा सा सुधार लिजेगा यह 5 गंटा तेजी से होगा तो तेज वाले पाइप टंकी को कितने देर में भरेगा तो जिससे सपोज करें कोई पाइप x गंटे में भर रहा था और दूसरा तेजी से भर रहा है तो x-5 गंटे में भरेगा इसका वेल्व कितना है 1 by 6 अब इसको solve करेंगे तो यह आजाएगा 2x-5 और x square-5x इक्वल टो 1 by 6 ते आजाएगा x square-5x इक्वल टो छोदुना 12x-30 ते बारा 5 आजाएगा x square-17x पलस 30 इक्वल टो 0 इसको break कर देंगे x square-15x-2x पलस 30 इक्वल टो 0 तो इसको LCM लेंगे तो x into x-15 आएगा माइनस 2x-15 इक्वल टो 0 तो x का value एक 2 आजा रहा है और एक 15 तो 2 satisfied नहीं होगा तो 15 होगा तो 15-5 तो 10 गंटे में भर देगा next question है तीन पाइपों को एक साथ में खोला जाता है और टंकी को 4 गंटे में भरता है suppose x है y है और z है ये टंकी को 4 गंटे में भर रहा है और suppose एक पाइप x है 12 गंटे में भर रहा है y है वो 15 गंटे में भर रहा है तो z कितने गंटे में भरेगा LCM क्या हो जाएगा 60 ये हो जाएगा 15 यूनिट ये हो जाएगा 5 यूनिट ये हो जाएगा 4 यूनिट अब X और Y टोटल कितना भर दे रहा है 9 यूनिट तो Z कितना भर रहा होगा 6 यूनिट टोटल कितना भर ना है 60 बटे 6 मतलब 10 यूनिट सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर principal था, तीन साल के बाद, उनतर हजार, और फिर तीन साल के बाद, अथ Lego RatnaKow 240 हो जा रहा है, तो यह तीन साल में कितना बढ़ आई है, 9 पर लिएसे बढ़ा आई है, तो नो साल का जो सधारन बयाँ बोला गया है, तो यह तीन साल में ब्याज कितना होगा है, नो हजार, एक साल में ब्याज कितना होगा, तीन हजार, तो यहां पर तीन साल था, तो तीन साल में ब्याज कितना होगा होगा, नो हजार, अब टोटल एमाउंट उननतर हजार है, ब्याज नो हजार है, तो प्रिसिपल कितना होगा 60,000 तो ब्या इधर क्या हो जाएगा percentage rate 3000 बटे 60,000 into 100, 2,0, 2,0 2,0, 2,0 6 बचे 30 5% एंसर हो जाएगा option गलत है next person है simplify करना है तो इसको simplify करते हैं 2x square plus 4x minus x minus 4 plus 9 equal to 2x square minus 4x plus 3x minus 6 तो 2x square से 2x square कर जाएगा 4x sorry 4x minus x 3x 6x minus 4 8 plus 9 equal to minus x minus 6 ये कितना हो जाएगा 6x और ये के 7x equal to यहाँ पे एक पलस में होगा इधर जाएगा तो minus हो जाएगा x का value minus 1 option number B सही जवाब हो जाएगा नेक्स प्रस ने 20 20x square minus 38x y plus 18y square is equal to 0 x by y का value निकालना है तो y square से divide कर देते हैं तो 20 x by y square minus 38 x by y plus 18 हो जाएगा x by y को z ले लेते हैं और यहां से 2 else common ले लेते हैं तो 10 z square minus 19 z plus 9 equal to 0 ती क्या हो जाएगा simplify होके 10 z square minus 10 z minus 9 z plus 9 equal to 0 10 z z minus 1 minus 9 z minus 1 equal to 0 तो z का value 1 और z का value 9 by 10 तो option number यह सही जवाब हो जाएगा next प्रस्ट है sorry pen टपक गया इसका मतलब यह प्रसंद जरूर एकजाम में पूछेगा रिच्छा में भाग लेने वाले 273 विद्यार्थियों में से सफल और सफल होने वाले और सफल होने वाले यह किया रहा है भई यह साइद असफल होगा और यह सफल होगा देख लेते हैं पास और फेल 11 is to 2 11 is to 2 है तो 11 और दो तेरा का वेलू कितना है 273 तो तेरा दुना चभीस एक तेरा एकीस तो एकीस दुना ब्यालीस है स्टूडेंट और दो सो तीहतर में ब्यालीस चला गया तो इधर दो कम हो जाएगा तो 200 तो यह कितना आ गया 49 यह क्या होगा प्रेंको भई इसको काटते है तो 49 तेरा तीह 49 और यह साथ तीह काईस आट तीह 24 तेरा च्छक 78 मतलब 6 is to 1 तो क्या पुछा गया है असफल विद्यार्थियों का अनुपात असफल हुए तो देख लिजेगा पांस और फेल का अनुपात क्या आ गया 6 to 2 to 1 आप्सन नमबर यह नेक्स्ट है यह कोस्चन अब दे यह कोस्चन अब दे है यह आपको कमेंट बोक्स में जो है इसका एंसर बताना है और जिसका एंसर सही होगा इसको पीन कर दिया जाएगा यह हमारा ज्हारखंड का जो बैच है यह प्रैक्टिस सेट जो रंजित सर के द्वारा निकाला गया है और ज्हारखंड कॉंस्टेवल के लिए यह जो 25 फूल लेंज टेस्ट है 199 में एविलेबल है उसके अलावा आप हमारे वाने टेलीग्राव मेर्ण चैनल जो STUDYFORGall है उसको सबस्क्राइब कर सकते है और वहां पे हर संडे को फिरी टेस्ट जो है श्टडी FORGall जो एपलीकेशन है उस पे दिया जाता है हर संडे को और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों के साथ सेर करें और कमेंड करें ताकि आप लोग के लिए ज्यादा से ज्यादा कंटेंट को लाया जा सके और आप लोग के सेलेक्शन में हम लोग का भागदारी रहें धन्यवाद